ऑफिसर्स एसोसिएशन बीएसपी ने प्रभारी निदेशक बीएसपी को पत्र लिखकर अधिकारियों के आवासों को अधिक संख्या में राज्य सेवा के अधिकारियों एवं जनप्रतिनिधियों को थर्ड पार्टी के रूप में आवंटित आवासों का पुनरावलोकन करने की मांग करते हुए सिर्फ जिले में पदस्थ अधिकारियों को मकान आवंटित करने का आग्रह किया।
ऑफिसर्स एसोसिएशन bhilai इस्पात संयंत्र ने सेवानिवृत्त एवं स्थानांतरित हो चुके अधिकारियों, जनप्रतिनिधियों का मकान आवंटन किए जाने की मांग बीएसपी प्रबंधन से की है। ऑफिसर्स एसोसिएशन ने बीएसपी के प्रभारी निदेशक को लिखे पत्र में कहा है कि अधिकारियों को न तो मकान भत्ता मिल रहा है और न ही उन्हें वरिष्ठता के अनुरूप बड़े मकान प्राप्त हो पा रहे हैं, जिसका प्रमुख कारण बड़ी संख्या में बड़े मकानों को थर्ड पार्टी में आवंटित किया जाना है। जिन मकानों में आज भी जिले से बाहर पदस्थ अधिकारियों एवं जनप्रतिनिधियों का कब्जा है। ऑफिसर्स एसोसिएशन बीएसपी ने अधिकारियों को उचित आवासीय सुविधा प्रदान करने प्रबंधन से आवश्यक कार्रवाई करने की मांग रखी है। ऑफिसर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष नरेंद्र कुमार बंछोर ने बताया कि सेक्टर पाँच, सेक्टर नाइन, सेक्टर टेन एवं बत्तीस बंगला में अत्यधिक संख्या में बड़े मकानों में शासकीय अधिकारियों एवं पूर्व जनप्रतिनिधियों का कब्जा है तथा बीएसपी के अधिकारीगण छोटे मकानों में रहने के लिए बाध्य हैं। ऑफिसर्स एसोसिएशन ने मांग रखी है कि अधिकारियों को या तो मकान भत्ता दिया जाए या उनकी वरीयता के अनुरूप मकान प्रदान किया जाए, जिसके लिए लंबे समय से थर्ड पार्टी अलॉटमेंट के द्वारा दिए बड़े मकानों के आवंटन का पुनरावलोकन किया जाना चाहिए और सभी सेवानिवृत्त एवं स्थानांतरित अधिकारियों जनप्रतिनिधियों का आवंटन रद्द किया जाना चाहिए। ऑफिसर्स एसोसिएशन bhilai इस्पात संयंत्र के अध्यक्ष नरेंद्र बंछोर ने कहा कि bhilai को फिर से स्वच्छ, सुरक्षित और सुंदर बनाने अपने प्रयासों को तेज किया जाएगा तथा bhilai नगर को अराजक तत्वों से बचाने हर संभव प्रयास किया जाएगा। ग्रैंड एशियन news के लिए संजय दुबे।